हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah. My name is Super Sharma. और बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं mijbil the otter. जी हाँ, आज हम लोग मिजबिल से मिलने वाले हैं। भाई ये चैप्टर है एक पेट के बारे में। अब आपको पता है बच्चों कि जो लोग होते हैं उनका उनके पेट्स के साथ किस तरह का रिलेशनशिप होता है। ठीक है, लोग अपने पेट से जो है वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और हर वक्त अपने पेट के बारे में लोगों को बताना चाहते हैं। ठीक है, वो कहते हैं कि जब से ये पेट आया हमारी लाइफ जो है वो कंप्लीटली चेंज हो गई है। उस बॉन्ड को आप समझ ही नहीं सकते हो अगर आपके पास अपना पेट नहीं है तो। अगर आपके पास अपना पेट नहीं है तो आपने लोगों को देखा होगा जिनके पास पेट होता है, आपने देखा ना वो हमेशा उनके बारे में ही बात करना चाहते हैं। जैसे किसी के घर में एक छोटा सा बच्चा होता है तो उसके बारे में वो बताते रहते हैं कि आज हमारे, आज उस बेबी ने जो है वो चलना सीखा, आज उस बेबी ने ये शरारत करी, आज वो करी। वैसे ही यहाँ पर इस पेट के बारे में बताया गया है। लोग अपने पेट के बारे में बताते रहते हैं ना कि आज उसने ये किया, आज उसने वो किया, आज उसने ये नई शरारत करी। यहाँ पर भी जो ऑथर हैं, जो, जो राइटर हैं जिनका नाम है गैविन मैक्सवेल, गैविन मैक्सवेल भी अपने पेट के बारे में सारी इंफॉर्मेशन बता रहे हैं। वो बता रहे हैं कि उनके लाइफ कितनी ज़्यादा चेंज हो गई इस पेट को लाने के बाद, इस ऑटर को लाने के बाद किस तरह से उनकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो गई और एक तरह से बहुत ज़्यादा ह्यूमरस भी हो गई। जी हाँ, क्योंकि इस तरह की चीज़ें करता था ये शरारती सा ऑटर कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। एक तो बहुत ही क्यूट होते हैं ये देखने में, तो जब ऑथर इसे पहली बार देखता है तो कहता है कि भाई इसे देखते ही मुझे ऑटर फिक्सेशन हो गया। ऑटर फिक्सेशन का मतलब होता है बच्चों कि मतलब एक तरह से प्यार हो जाना। फिक्सेशन होता है यानी कि जिसे देखकर हम एकदम से ओह my God ऐसे हो जाता है जैसे प्यार में गिर जाते हैं। तो यहाँ ऑथर भी इसके प्यार में गिर गया है और क्या-क्या बता रहा है चलिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स कौन है? The writer Gavin Maxwell. ठीक है, गैविन मैक्सवेल जिनका ये ऑटर है। दूसरा इस कहानी का कैरेक्टर है उन्हीं का ऑटर, उन्हीं का पेट जिसका नाम है मिजबिल। हाँ, बहुत ही डिफरेंट सा नेम है मिजबिल, या जिसे वो मिज भी कहते हैं, तो बड़ा ही क्यूट सा नेम है। जैसा क्यूट ऑटर है वैसा ही क्यूट उसका नाम है। थीम क्या है इस चैप्टर में, किसके बारे में है ये chapter? It is a humorous tale of the adventures of a man with his otter. ये है एक कहानी, ह्यूमरस कहानी। ह्यूमरस यानी कि बहुत ही मजाकिया सी कहानी है। किसके बारे में? ये जो ये राइटर है, राइटर मिजबिल के साथ किस तरह से एंजॉय करते हैं, क्या-क्या उनके एडवेंचर्स होते हैं, उनकी लाइफ किस तरह से पूरी तरीके से चेंज हो जाती है, वो इस स्टोरी में लिखा हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Maxwell had a pet dog. After his death he decided to have another pet. तो स्टार्टिंग कहाँ से होती है बच्चों? देखो जो मैक्सवेल है, मैक्सवेल के पास पहले से एक पेट डॉग था, लेकिन पेट डॉग की जो है वो डेथ हो जाती है।
ठीक है। तो वो डिसाइड करते हैं कि वो एक और पेट रखेंगे, पर वो डॉग नहीं रखते हैं। वो सोचते हैं कि अगर मैंने डॉग को ही एज अ पेट रख लिया तो मुझे जो है वो अपने पुराने डॉग की याद दिलाता रहेगा। भाई जो पेट रखते हैं ना वो इस बात को समझ सकते हैं, उन्हें पता है कि पेट के साथ जो है हमारा इस तरह से बॉन्ड बन जाता है, वो बिल्कुल हमारी फैमिली मेम्बर की तरह होता है और उसको खोने पर हमें उतना ही दुख होता है जितना किसी फैमिली मेम्बर को खोने का दुख होता है। तो मैक्सवेल भी सोचते हैं कि भाई मुझे हमेशा ना एक दूसरे डॉग को देख के अपने पुराने डॉग की याद आएगी, तो मैं क्या करूँगा, एक अलग सा ही पेट रखूंगा। और वो डिसाइड करते हैं कि मैं एक, अ, ऑटर को जो है वो रखूंगा। In 1956, he went to southern Iraq and there he saw people having otter as a pet. वो 1956 में गए, भाई उन्हें कहाँ से आइडिया रखा, मतलब कहाँ से आया, क्योंकि, अ, जनरली लोगों को लगता है कि यार ये ऑटर तो बड़ा अलग सा ही एनिमल है, तो कैसे उन्होंने सोचा कि मैं जो है इसी को एज अ पेट रखूंगा। वो कब, जब उन्होंने देखा कि यहाँ तो ये बहुत कॉमन है, सभी लोगों ने, मतलब ज़्यादातर लोगों ने ऑटर को एज अ पेट रखा है, तो उन्होंने सोचा क्यों ना मैं भी इसे एक एज अ पेट रखूं। He also decided to keep a pet otter instead of a dog. Maxwell went to Basra to collect his mail and there he mentioned his desire to one of his friend. भाई मैक्सवेल एक दिन बसरा जाते हैं, ठीक है, और बसरा में जाके एक कंसल्टेंट जनरल, कंसल्टेंट जनरल में वो जाते हैं। कंसल्टेंट जनरल होता है जहाँ यूजुअली, अ, मतलब लोग जो दूसरी कंट्री से आए होते हैं तो वहाँ उनकी कंट्री की एम्बेसी होती है, ठीक है। Consultant general is an embassy, तो एम्बेसी में जाके आप अपने मेल्स वगैरह कलेक्ट करते हो, क्योंकि ये बहुत पुराने टाइम की बात है, तो उस टाइम पे किसी के साथ भी कांटेक्ट करने के लिए, अपनी कंट्री को कांटेक्ट करने के लिए, अपनी कंट्री की मेल्स रिसीव करने के लिए वहाँ जाना पड़ता था। तो ये भी बसरा जाते हैं और वहाँ जाकर वो अपने फ्रेंड को बताते हैं कि यार मेरा मन कर रहा है कि मैं ना ऑटर एज अ पेट, मतलब ऑटर को रखूं। और उनका फ्रेंड भी बहुत ही नॉर्मली रिएक्ट करता है कि ठीक है, हमें वो इजीली मिल जाएगा, यहाँ तो वो बहुत इजीली मिल जाएगा, तो चलिए हम उसे रख सकते हैं। अब after, after getting his mail, when the author reached his room, he saw two Arabs with an otter in a sack. भाई क्या होता है, एक हफ्ते के बाद जब उन्होंने अपने फ्रेंड से ये कहा था तो उनका फ्रेंड जो कि एक बड़ा ही ट्रू फ्रेंड था, उसने देखा कि भाई मेरे फ्रेंड को एक ऑटर चाहिए, तो वो ऑटर भेज भी देता है। वो ऑटर भेजता है, और ये कब भेजता है, जब वो अपने कंसल्टेंट जनरल के उसी रूम में होते हैं, वहां वो देखते हैं कि दो अरब्स हैं, दो अरब्स ने उन्हें <clears throat> एक सैक में, एक बोरे में जो है उस ऑटर को रखा हुआ होता है, और वो बोरा जो है वो बिल्कुल हिलना शुरू हो जाता है और बिल्कुल स्विगल कर रहा होता है, ऐसे स्क्वर्म कर रहा होता है, और जो है उन्हें पता चल जाता है कि हाँ इसके अंदर जो है एक ऑटर है। It was a gift sent by the same friend. उनके उसी दोस्त ने उन्हें ये ऑटर भेजा था। The author named it Mijbil और मिज। ऑथर ने उनका नाम mijbil या मिज रखा। अब देखिए जो उनकी पहली उसके साथ मीटिंग है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। जब वो पहली बार उसे देखते हैं तो कहते हैं, जैसे मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया, ऑटर फिक्सेशन हो जाती है उन्हें। ऑटर फिक्सेशन, ऑटर फिक्सेशन का मतलब होता है कि एकदम ना वो ऑटर को देखकर बिल्कुल प्यार में गिर जाते हैं उसके, मतलब उन्हें एकदम से प्यार हो जाता है उसके साथ। Otter fixation is also a thing, और ये बहुत ही कॉमन है कि जब आप इतने प्यारे से, इतने क्यूट से एनिमल को देखते हो तो बस आप देखते ही रह जाते हो कि बस अब यही जो है मेरा सब कुछ है। अब वो जब पहली बार देखते हैं तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट जमी होती है और बहुत ज़्यादा डस्ट को रिमूव करने के बाद, उसे कई बार वॉश करने के बाद उन्हें उसका एक्चुअल कलर जो है वो नज़र आता है। अब on the second night it enter the bed. भाई स्टार्टिंग में क्या होता है, स्टार्टिंग में तो ऑटर थोड़ा सा कंफ्यूज होता है, उसे समझ नहीं आता, वो ना ही ज़्यादा होस्टाइल है और ना ही ज़्यादा फ्रेंडली है, ना ही ज़्यादा फ्रेंडली है ना ही ज़्यादा अनफ्रेंडली है। लेकिन जो सेकेंड नाइट है, दूसरी रात को वो थोड़ा कंफर्टेबल हो जाता है और जो ऑथर है ऑथर के बेड पर जाके लेट जाता है। It enjoyed in the bathtub in bathroom very much, in bathroom very much. भाई यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये मिजबिल है, जो ये ऑटर है, इसे नहाना बहुत पसंद है। इसे पानी इतना ज़्यादा पसंद होता है कि ये पानी के साथ खूब खेलता है। ठीक है, जैसे मैंने बोला छोटे छोटे बच्चों को जिस तरह से पानी में खेलना बहुत पसंद होता है, वैसे ही ये ऑटर है, इसे भी क्या करता है, कुछ दिन बाद तो ये नल को भी खोलना जो है वो शुरू कर देता है। और जब भी कहीं पानी रखा होता है तो वो कहता है कि अगर पानी का कोई बाउल रखा हुआ है, वो स्टेशनरी है, हिल नहीं रहा है, तो उसको हाथ मार के जो है वो उल्टा कर देता था। ठीक है, उसे पानी जो है ना वो बिल्कुल स्टेशनरी नहीं पसंद था, रुका हुआ पसंद नहीं था। पानी हमेशा चलना चाहिए, पानी हमेशा बहना चाहिए। और वो जो है खूब पानी में छपाके लगाता था, बहुत खेलता था। तो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि बहुत ही शरारती सा एनिमल था। The British airline would not permit him to fly with animals, so he booked a flight to Paris and from there to London. भाई क्या होता है, अब वहाँ पर इराक में वो बहुत ज़्यादा अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं उसके साथ और उसके साथ बहुत सारी गेम्स भी खेलते हैं। लेकिन अब टाइम आ जाता है कि उन्हें ब्रिटेन जाना है, ठीक है, उन्हें अपने घर वापस जाना है, लंदन वापस जाना है। तो लंदन जाने के लिए जो वो फ्लाइट बुक करते हैं, और फ्लाइट बुक करते हैं तो जो ब्रिटिश एयरलाइन है वो बिल्कुल मना कर देती है कि हम अपनी फ्लाइट पर जो है वो पेट्स को अलाउ नहीं करेंगे। तो वो क्या करते हैं, वो पहले पेरिस तक के फ्लाइट को बुक करते हैं, फिर वो सोचते हैं कि मैं पहले पेरिस जाऊंगा, फिर पेरिस से मैं लंदन जाऊंगा। ठीक है, तो उनके मन में ये आ जाता है क्योंकि ऑब्वियसली वो अपने ऑटर के बिना तो जाएंगे नहीं, वहां जाकर उन्हें उनके साथ कैमस फियरना में रहना होता है। जी हाँ, कैमस फियरना एक ऐसी प्लेस है जहां पर उन्होंने सोचा होता है कि वो उसके साथ रहेंगे, एक बहुत ही खूबसूरत सा आइलैंड होता है, मैं वहाँ ढंग से उसके साथ जो है आराम से जो है वो रहूँगा। तो लेकिन वहाँ ले जाना उसे ज़रूरी था, तो वो क्या करते हैं, for the journey Midge was put into a box. अब यहाँ पर जो ये पेरिस एयरलाइन है वो उन्हें इंस्ट्रक्ट करते हैं कि ये जो आ, आ, आप लेकर आ रहे हो जिस पेट को, उसे आप ऐसे नहीं रखोगे, उसको आपको एक बॉक्स में रखना है। तो हमारे जो ये ऑथर हैं वो सोचते हैं, अब फ्लाइट का टाइम होने वाला होता है तो वो सोचते हैं फ्लाइट से एक घंटा पहले वो उसे बॉक्स में डाल देते हैं।
स्पेशली एक बॉक्स बनवाते हैं, उसके अंदर बड़ा ही सॉफ्ट सॉफ्ट सा कपड़ा भी लगाते हैं, अंदर लाइनिंग लगवाते हैं ताकि उनके ऑटर को किसी तरीके की दिक्कत ना हो। वो ऑटर उसको अंदर छोड़ जाते हैं और सोचते हैं कि चलो ये थोड़ा इससे यूज टू हो जाए, इसको इसकी आदत हो जाए, और वो खुद खाना खाने चले जाते हैं। लेकिन जब वो वापस आते हैं तो वो देखते हैं कि उसमें से ब्लड वापस ब्लड जो है वो निकल रहा है, क्योंकि उन्होंने उसके लिड के ऊपर कुछ छेद किए होते हैं और उस छेद में से जो है वो खून निकल रहा होता है और खून थोड़ा थोड़ा सूख चुका होता है। वो घबरा जाते हैं और घबरा के जैसे ही खोलते हैं तो देखते हैं कि वो बेचारा खून में जो है वो लिपटा हुआ है, क्योंकि वो क्या करता है, इसे लाइनिंग को खोलने की कोशिश करता है। भाई ऑब्वियसली बॉक्स में रहना उसे पसंद नहीं आता और इस तरह से अब ऑथर भी बहुत परेशान हो जाते हैं। लेकिन उन्हें पता है कि भाई मुझे फ़्लाइट लेनी है, फ़्लाइट में मैं लेट हो जाऊंगा, सिर्फ दस मिनट बचे होते हैं और वो भागते हैं सीधा एयरपोर्ट की तरफ। और एयरपोर्ट की तरफ मतलब वो एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं, फ्लाइट ले लेते हैं, वहाँ बहुत गुस्से से उनका वेट हो रहा होता है। अब it escape from the box and disappeared somewhere in the aeroplane. अब भाई क्या होता है, सबसे पहले वो प्लेन में जाते हैं और प्लेन में जाके सारे सिचुएशन सबसे पहले एयर होस्टेस को समझाते हैं। पहले तो वो अपने नीचे जो है पूरा न्यूज़पेपर बिछाते हैं, न्यूज़पेपर के ऊपर बॉक्स को रखते हैं, फिर एयर होस्टेस को बोलते हैं कि भाई ये लो मैं फिश भी लेकर आया हूँ, इस फिश को जो है आप जाकर फ्रिज में रख दो, जब भी इसे खानी होगी तो हम इसको दे देंगे। और दूसरा जो है वो सारा उसको किस्सा सुनाते हैं कि बॉक्स में इसको रहना पसंद नहीं है, अभी ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, ब्लड बाहर आ गया। एयर होस्टेस यहाँ बहुत अच्छी होती है और हमें जो ये ऑथर है उनकी बातों से समझ में आ जाता है कि वो एयर होस्टेस को बहुत पसंद करते हैं। एयर होस्टेस उन्हें कहती है कि ऐसा करो, बॉक्स को अपने लैप पर रख लो, अपनी गोदी में रख लो ताकि ये थोड़ा कंफर्टेबल फील करे। लेकिन mijbil तो mijbil है, वो क्या करता है, वो बॉक्स से भाग जाता है, भाग जाता है, पूरी फ्लाइट में जो है वो दौड़ता रहता है और दौड़ते दौड़ते एक वहां पे एक टर्बन मैन, टर्बन मैन एक सरदार जो होते हैं जो पग पहनते हैं वहां पर, उनके पैरों के नीचे घुस जाता है। और ऑथर भी बड़े ही फनी तरीके से एक्सप्रेस करते हैं कि मैं भी उसके पीछे पीछे जाता हूँ और पीछे जाके मैं एकदम से गिर जाता हूँ करी में। तो यहाँ पर एक थोड़ा फनी सा वे जो है यूज़ किया गया है किसी इंडियन को समझाने के लिए। आपको पता है कि जितने भी ये फॉरेन कंट्री में जो लोग होते हैं वो इंडिया को सोचते हैं, इंडिया वालों को सोचते हैं कि ये करी बहुत खाते हैं। करी का मतलब हो गया तरी, तरी जो हम सब्जी में लगाते हैं ना, गीली गीली सब्जी खाते हैं, तो ये करी को बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो ये बड़े ही ह्यूमरस तरीके से लिखते हैं कि मेरा मुंह सीधा करी में जाके गिरा, यानी कि जो वो ये टर्बन मैन है वो करी खा रहे थे और वो जो है उनका ऐसा हो जाता है। लेकिन एयर होस्टेस बहुत अच्छी होती है, वो उन्हें कहती है कि प्लीज़ आप अपनी सीट पे बैठो, मैं इस ऑटर को आपके पास पहुंचाऊंगी। अब Midge was caught with the help of the air hostess, यही अच्छी से एयर होस्टेस की वजह से वो जो है वो मिल जाता है। In London the people could not recognise it but they guessed about it. अब वो लंदन पहुंच जाते हैं, लंदन में वो वॉक्स पर जाते हैं, इधर उधर लोग भी जो हैं यहाँ mijbil को देखते हैं, लेकिन कोई भी उसे जो है ना पहचान नहीं पाता। सब लोग अलग अलग गेसेस करते रहते हैं, कोई उसे पेंगुइन बुलाता है, कोई उसे कुछ बुलाता है, कोई उसे सील बुलाता है, बेबी एलिफेंट, पता नहीं क्या क्या वर्ड्स उसके लिए यूज करते हैं, लेकिन कोई भी ये नहीं समझ पाता कि वो एक ऑटर है।
Once the laborer saw Mijbil laid down his tool, said with surprise, Here, mister, what is that supposed to be? एक बार क्या होता है, एक बार जो है वो कहते हैं कि भाई लोगों ने अलग-अलग बड़े गेसेस किए, लेकिन एक लेबरर, एक लेबरर जो है वो सबसे अलग एक्सप्रेशन देता है। वो लेबरर जो है भाई, अ, देखता है कि वो भागते हुए जा रहा है मिजबिल जो है ऑटर, और वो जो है ना बड़ी ही सीरियस होके अपना टूल नीचे रखता है और ऐसे जो है खड़े होके पूछता है ऑथर से, yes mister, what is it suppose to be, you can not joke with me, आप मेरे साथ मजाक नहीं कर सकते हो, ये है क्या, आप जो है वो मुझे बताओ। तो ये क्या है, वो इस तरह का रिएक्शन जो है वो देते हैं और ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा फनी होता है। तो ऑथर को लगता है कि भाई सबने बहुत ही ज़्यादा उल्टे सीधे गेसेस करे, लेकिन जो इस लेबरर का रिएक्शन था वो तो बहुत ही ज़्यादा अजीब था। तो ठीक है, फिर यहाँ पर जो है वो जर्नी के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं कि कितनी एडवेंचरस जर्नी जो है वो ऑथर की रही। क्या क्या वैल्यूज हम इस चैप्टर में सीखते हैं वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले है बच्चों केयर फॉर एनिमल्स। ठीक है, केयर फॉर एनिमल्स, एनिमल्स की केयर करना कितनी ज़रूरी है। भाई ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई किसी को पेट रखता है तो वो पेट का केयर भी करेगा, उस एनिमल का केयर भी करेगा, लेकिन यहाँ हम लोग देखते हैं कि गैविन मैक्सवेल अपने पेट से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, उसकी बहुत ज़्यादा केयर करते थे। थिंक डिफरेंटली, थिंक डिफरेंटली एक वैल्यू है कि बहुत अलग सा सोचते हैं। यूजुअली लोग डॉग या कैट जो है वो रखते हैं, ज़्यादा ज़्यादा रैबिट रख लेते हैं, लेकिन उन्होंने ऑटर को रखा और इस वजह से उनकी लाइफ जो है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब ह्यूमरस, एडवेंचरस जो है वो हो गई। कंपेनियनशिप, कंपेनियनशिप भाई कंपेनियन कौन होता है? भाई कंपेनियन एक ऐसा पर्सन होता है, हम लोग सोचते हैं कि कंपेनियन का मतलब होता है फ्रेंड, कंपेनियन का मतलब है साथी। यहाँ जो ऑटर है वो उनका साथी था। कोई भी पर्सन, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो कोई, अ, इंसान हो, वो कोई भी हो, अगर वो आपके साथ बहुत समय स्पेंड करता है और आपको भी बहुत अच्छा लगता है उसके साथ टाइम स्पेंड करना, तो उसे कंपेनियन कहते हैं। और यहाँ बहुत अच्छी कंपेनियनशिप हमें देखने को मिलती है ऑटर और उसके जो है ऑथर में, यानी कि गैविन मैक्सवेल और मिजबिल के बीच में। अब पढ़ते हैं टाइटल अप्रोप्रिएटनेस के बारे में। भाई इसका नाम है mijbil the otter, क्या ये नाम सही है? अब देखिए, The author named his pet Mijbil, or in short Midge. Mijbil belonged to a race of otters that had been recently discovered by a zoologist named Lutrogale Perspilata Maxwelli. भाई ये एक मैक्सवेली ऑटर होता है, ठीक है। ये ऑथर जो है इसे एज अ पेट रखते हैं, उसका नाम रखते हैं मिजबिल। लेकिन ये मिजबिल को अभी रिसेंटली ही डिस्कवर किया होता है ऑटर्स को, और इसे कौन, एक जूलॉजिस्ट होते हैं जिनका नाम होता है लट्रोगेल मैक्सवेली। मैक्सवेली ही, अ, मतलब जैसे कह सकते हैं उसी रेस का होता है ये ऑटर।
and was thus known as Maxwell's otter. It took the otter a little time to open up and get comfortable in his new surroundings. So the story is all about Mijbil and his time with the author. भाई ये पूरी की पूरी कहानी, अ, mijbil के बारे में ही है कि किस तरह से वो पहले कंफर्टेबल नहीं होता, लेकिन किस तरह से वो बाद में कंफर्टेबल हो जाता है। फिर ऑथर के साथ जो वो किसी एडवेंचर पर निकल जाता है और खूब ज़्यादा मतलब जो है वो मस्ती करता है, मजाक करता है, एडवेंचर करता है और अपनी लाइफ को बहुत इंजॉय करता है। तो इसी के बारे में जो है ये पूरी स्टोरी है। तो पूरी स्टोरी किसके, अ, आसपास घूम रही है? mijbil के ही बारे में और उसके जो एडवेंचर्स हैं उस ऑथर के साथ। अब आगे देख लेते हैं बच्चों। हाँ जी, यहाँ पर एक बहुत ज़रूरी बात है बच्चों, आपका जो लेटेस्ट सीबीएसई का सैम्पल पेपर है उसमें ये क्वेश्चन आया है। तो इस चैप्टर से किस तरह का क्वेश्चन आएगा, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी ये बताया कि इस बार जितने भी चैप्टर्स हैं ना, वो चैप्टर्स कैसे हैं, वैल्यू बेस्ड, मॉरल बेस्ड आपको क्वेश्चंस मिले हैं, थोड़े से डिफरेंट क्वेश्चंस मिले हैं। कई बार क्या किया है, दो चैप्टर्स को कंबाइन कर दिया गया है। यहाँ हम लोग क्या देखेंगे कि एक पोयम और एक चैप्टर को कंबाइन किया गया है और आपको किस तरह से समझ में आया। अब यहाँ इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे कि, अ, क्यों अजीब फील हो रहा होता है, अ, इसको ऑटर को, किस तरह से वो एडजस्ट होता है ऑथर के साथ, क्या है क्या चीज़ें नहीं है। नहीं, इस तरह का क्वेश्चन नहीं है भाई, ये बिल्कुल डिफरेंट है कि आपको क्या समझ में आया कि वो एनिमल अपनी लाइफ को किस तरह से एंजॉय कर रहा है, ऑथर के साथ वो कैसे जो है अपनी लाइफ काटता है और क्या उसे पसंद है ऐसा करना। तो चलिए पहले हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं, फिर हम बेटर समझ पाएंगे। Mijbil and the tiger both were looked after by humans. Assume they both meet each other in the zoo and have a conversation about their lifestyle and feelings. भाई mijbil और टाइगर, जो टाइगर इन द जू वाला टाइगर है, वो जो है ना, उन्हें दोनों के दोनों ह्यूमंस देखते हैं। भाई mijbil तो ऑब्वियसली एक पेट है, तो वो ह्यूमन बींग्स के ही अंडर है, यानी कि मैक्सवेल उसका ध्यान रखता है। वेराज जो टाइगर इन द जू वाला टाइगर है वो एक जू में बंद है, तो नेचुरली उसका भी ख्याल कौन रखता है, उसका ख्याल भी जो है वो ह्यूमन बींग्स रखते हैं। वो दोनों एक दिन एक दूसरे से जू में मिलते हैं और वो कॉन्वर्सेशन करते हैं, बातचीत करते हैं अपने लाइफस्टाइल और अपनी फीलिंग्स के बारे में, ठीक है, कि कैसे जीवन बिता रहे हैं, क्या उनकी फीलिंग्स हैं। Write this conversation as per your understanding of Mijbil the otter and a tiger in the zoo. You may begin like this. भाई उन्होंने कहा है कि कॉन्वर्सेशन हो रही है आपस में दोनों जानवरों की, दोनों एनिमल्स आपस में कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं और किस तरह से कॉन्वर्सेशन स्टार्ट होगी, यानी कि उन्होंने आपको ना बेटा आइडिया भी दिया हुआ है कि कैसी कॉन्वर्सेशन होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। टाइगर कह रहा है thanks for visiting me, though I don't usually like visitors. हमें पता है, हमने टाइगर इन द जू पढ़ा है, हमें पता है कि जो टाइगर है उसे विजिटर्स पसंद नहीं है। वो कहता है ना I don't care about the visitors, मैं विजिटर्स को इग्नोर कर देता हूँ। तो यहाँ भी उसने यही लिखा कि मुझे मिलने के लिए थैंक यू, पर मुझे विजिटर्स ज्यादा पसंद नहीं है।
mijbil कहता ओह I would love visitors I think, लेकिन ओह तुम्हें विजिटर्स पसंद नहीं है, लेकिन मुझे तो विजिटर्स पसंद है, आई थिंक, मुझे लगता है। अब देखो यहाँ जो इन दोनों की कंट्रास्टिंग पर्सनालिटीज हैं उसके बारे में कितने अच्छे तरीके से बताया हुआ है। टाइगर बिल्कुल साफ कह रहा है कि मुझे विजिटर्स पसंद नहीं है, और mijbil कह रहा है कि अगर मैं होता तो मुझे तो विजिटर्स बहुत पसंद होते। तो दोनों का जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक जो दिखाया गया है पोयम में और चैप्टर में वही बताया गया है। तो इस कॉन्वर्सेशन को आप आगे कैसे बढ़ाएंगे उसका एक एग्जाम्पल यहाँ दिया हुआ है। देखो भाई, टाइगर कह रहा है thanks for visiting me though I don't usually like visitors, जैसे कि स्टार्ट किया ही था। और वो कहता है ओह I would love visitors, लेकिन मुझे विजिटर्स पसंद है। आगे टाइगर क्या कहता है, I believe that is the reason of your happy stay with your human owner. भाई वैसे तो इस कॉन्वर्सेशन को आपको खुद ही लिखना पड़ेगा, लेकिन मैंने थोड़ा सा आइडिया दिया है। अब टाइगर कह रहा है कि अच्छा इसीलिए शायद तुम्हें अपने ओनर के साथ रहना पसंद है, इसीलिए शायद तुम अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो। mijbil कहता है yes I love the company of my owner, it's been a wonderful existence, I don't mind being in a confined area. mijbil कह रहा है कि हाँ मुझे अपने ओनर की कंपनी पसंद है, बहुत ही वंडरफुल एग्जिस्टेंस जो है हम लोगों के बीच में है, मैं बहुत वंडरफुली वहां रह रहा हूँ। I don't mind being in a confined area, मुझे कन्फाइंड एरिया में रहना पसंद नहीं है। भाई उसने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि उसे पता है कि टाइगर को एक कन्फाइंड स्पेस में रहना पसंद नहीं है, उसे एक बंद जगह पर रहना पसंद नहीं है। सबसे पहले देखो इस आंसर में आपने क्या नोटिस किया, इसमें उन्होंने कुछ अलग सा नहीं लिया है। mijbil को जो पसंद है वो हमें उसने लिखा हुआ है। हमें पता है कि mijbil बहुत इंजॉय कर रहा था अपनी लाइफ को, वो पानी के साथ खेल रहा है, वो बॉल्स के साथ खेलता है, वो बहुत ज़्यादा ऑथर के साथ अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है और वो यही बात यहाँ पर लिख रहा है। टाइगर कहता है humans don't understand the importance of peaceful coexistence, that's the reason they tame us. Tiger कहता है कि अभी ह्यूमंस को कोएग्जिस्टेंस का जो मेथड, मतलब जो एक तरह से, अ, जो कंसेप्ट है वो समझ में नहीं आता है। कोएग्जिस्टेंस समझते हो आप कि दोनों अपनी अपनी जगह पर रह रहे हैं और कोएग्जिस्ट कर रहे हैं, ये नहीं कि एक दूसरे की लाइफ में वो एंटर नहीं कर रहे हैं, वो एक दूसरे की लाइफ में दखल नहीं दे रहे हैं। सब लोग दोनों अपनी अपनी लाइफ में खुश हैं, एनिमल्स अपने, अ, जंगल में खुश हैं और ह्यूमन बींग्स अपने जो हैं वो सिटीज और विलेजेस में खुश हैं। वो कहते हैं इसीलिए वो हमें टेम करते हैं, टेम करते हैं यानी कि हमें पालतू बनाते हैं। तो टाइगर भी अपनी फ्रस्ट्रेशन बता रहा है। mijbil कहता है humans are friendly, my owner ensures me an extremely comfortable life, the delicious meals, long walks and the games we play with each other are to die for. भाई mijbil बताता है कि भाई मैं तो अपना लाइफ बहुत मस्त तरीके से एंजॉय कर रहा हूँ, और वो पूरा एक्सप्लेन भी करता है कि मैं क्या-क्या करता हूँ, जो जो चैप्टर में लिखा है कि मैं डिलीशियस मील्स एंजॉय करता हूँ, लॉन्ग वॉक्स पे जाता हूँ और जो गेम्स मैं खेलता हूँ आर टू डाई फॉर, मैं बहुत ही इंजॉय करता हूँ, बहुत ही मजा आता है मुझे। टाइगर कहता है I don't agree as humans cage us and deny our right to live freely. Tiger कह रहा है पर मैं अग्री नहीं करता क्योंकि हमें जो है वो जेल में डाल देते हैं, हमें जो है वो एक केज में बंद कर देते हैं, पिंजरे में बंद कर देते हैं, और मुझे नहीं, मुझे तो जो हमारा राइट टू लिव फ्रीली है वो चाहिए, हमारे को कोई राइट ही नहीं है भैया फ्रीली रहने का। तो वो भी अपनी जो है बात जो हमने पोयम में पढ़ी थी वो उसने एक्सप्रेस कर दी।
Mijbil, but they take good care of us. The way my owner saved me in a flight while traveling together to England is inexplicable. भाई mijbil भी बताता है कि लेकिन मेरा ऑथर तो मेरा बहुत, अ, बहुत अच्छे से केयर करता है, और जब उसने जिस तरह से मेरी जान बचाई, जब हम लोग फ्लाइट पर जा रहे थे, भाई इंग्लैंड जा रहे थे, तो उसने मेरे को, मेरे साथ ऐसे जो है मेरा बहुत ध्यान रखा, और ये इनएक्सप्लिकेबल है, मैं समझ, मतलब मैं बता भी नहीं सकता, शब्दों में बयान नहीं कर सकता, क्योंकि हमें पता है कि mijbil ना बहुत नर्वस हो गया था फ्लाइट में, उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या है, लेकिन ऑथर ने, ऑथर ने उसका बहुत अच्छे से ध्यान रखा। Tiger, I have always been averse of the fact of staying away from our natural habitat and being locked in a concrete cell. लेकिन टाइगर कहता है लेकिन मुझे शुरू से ही नहीं पसंद, आई डोंट लाइक कि हमें केज में डाल दिया जाता है, पिंजरे में डाल दिया जाता है और हमें हमारी नेचुरल जगह पे रहने नहीं दिया जा रहा है, तो वो कंप्लेंट कर रहा है। अब यहाँ पर mijbil कहता है I would pray that you get your freedom back soon to your own territory and stay there being the king of the jungle. भाई mijbil बहुत समझदारी की बात करता है। mijbil कहता है कि ठीक है, तुम्हें रहना पसंद नहीं है ना, तो मैं होप करता हूँ कि तुम, तुम एक दिन जो है अपनी टेरिटरी में जाओगे और वहाँ फ्रीली रहोगे और तुम वहाँ पर किंग ऑफ द जंगल बनकर रहोगे। भाई बात तो यही है, टाइगर को किंग ऑफ द जंगल बन के रहना है। वैसे तो लायन होता है किंग ऑफ द जंगल, लेकिन टाइगर भी एक तरह से कम नहीं है, टाइगर को भी अपना बिल्कुल फ्रीली रहना है, उसके क्या-क्या डिजायर्स है देखो कितने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किए हुए हैं। तो अगर आपको भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है जिसमें आपको बोला गया है कि आपको ये देखना है कि उनकी, उनकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, उनकी किस तरह की, अ, इमोशंस हैं। देखो भाई पूरा इमोशंस पर बेस्ड है ना ये। आपने mijbil के इमोशंस को भी समझा, आपने टाइगर के इमोशंस को भी समझा, और उन इमोशंस को चैप्टर के कंटेक्स्ट में आपने लिखना है। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है तो उसको आपको कैसे अटेंड करना है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये चैप्टर बहुत ही स्वीट है, बहुत ही प्यारा है, लेकिन मैंने आपको बोला हर चैप्टर के एंड में मैं आपको यही बात बोलूंगी कि चैप्टर के साथ जब भी आप चैप्टर को पढ़ें, उसकी समरी को पढ़ते हैं आप, ठीक है, हम लोग आपको समरी भी बता रहे हैं, लेकिन उसके पीछे क्या वैल्यू छुपी हुई है उस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्या इमोशंस है, वो एक्चुअली में किस तरह से फील कर रहा है, किस तरह से क्या उनके माइंड में चल रहा है, ये भी आपको जो है वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो ठीक है, चलो, thank you so much for this class बच्चों, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye.